एपिसोड टू के एंड में हमने देखा था कि जिन को होश आता है और होश आते ही वो बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि उसके सामने एक मॉन्स्टर खड़ा होता है जिसने उसके आंट को बिना कपड़ों के पकड़ा होता है और उसके आंट की हालत बहुत ज्यादा खराब होती है। तभी जिन चिल्लाकर बोलता है, हे मेरी आंट को छोड़ दो। और जिन की आवाज सुनकर साइंटिस्ट चेयरमैन से बोलते हैं, चेयरमैन जेड जाग गया। चेयरमैन बोलते हैं, बहुत बढ़िया, अब आगे देखते हैं वो क्या करता है। तभी वो मॉन्स्टर आकिमी को फेंक कर बोलता है, तुम जिसके लिए इतना डेस्परेट हो वो मेरा खाना है। और ये सुनकर जिन बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और गुस्से की वजह से वो अपने आप ट्रांसफॉर्म होने लगता है और ट्रांसफॉर्म होने के बाद वो उस मॉन्स्टर को बहुत जोर से मारता है, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर सीधा जाकर हॉल में गिरता है। और उस मॉन्स्टर के गिरने के बाद जिन भी हॉल में आता है और जिन को देखकर चेयरमैन बोलते हैं, तो आखिर में जिन ट्रांसफॉर्म हो ही गया और उसकी बॉडी वाइट क्यों है? साइंटिस्ट बोलते हैं, क्योंकि उसका ट्रांसफॉर्मेशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, पर फिर भी इसकी पावर बाकियों के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा है, ये सच में स्पेशल है। तभी वो मॉन्स्टर दोबारा उठकर जिन को जोर की पंच मारता है और उसके एक पंच में ही जिन को बहुत सारी इंजरीज आ जाती हैं और जिनके बॉडी पर इतनी इंजरीज को देखकर चेयरमैन बोलते हैं, ये क्या, इसको इतनी ज्यादा इंजरीज क्यों हो रही हैं? साइंटिस्ट बोलते हैं, शायद उसकी बॉडी अभी बहुत ज्यादा वीक है। तभी वो मॉन्स्टर बार बार जिन के ऊपर हमला करने लगता है, जिसकी वजह से जिन की हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है। और तभी अचानक से जिन खड़ा होता है और बोलता है, मैंने बहुत सह लिया। ये बोलकर वो उस मॉन्स्टर को बहुत ही जोर का पंच मारता है और उसके एक पंच में ही वो मॉन्स्टर नॉकआउट हो जाता है। और ये देखकर सभी लोग बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं कि जिन ने एक पंच में ही उस मॉन्स्टर को हरा दिया। इसलिए चेयरमैन बोलते हैं, भले ही इसका ट्रांसफॉर्मेशन अभी अधूरा है और इसकी पावर मेरे सोच से बहुत ज्यादा निकली। तभी जिन अपने आप को शीशे में देखता है और अपने आप को शीशे में देखकर वो बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि उसे भी नहीं पता था कि उसकी बॉडी ट्रांसफॉर्म होने के बाद ऐसी दिखती है। इसलिए वो बोलता है, इसका मतलब मैं भी एक मॉन्स्टर हूँ, बिल्कुल इसके तरह। तभी साइंटिस्ट बोलता है, चेयरमैन एक प्रॉब्लम आ गई है, जब से वो प्लेयर मरा है जिनकी पावर बहुत ज्यादा कम होती जा रही है, अगर ऐसा ही चलता रहा तो जिन की हालत उस मॉन्स्टर की तरह हो जाएगी। चेयरमैन बोलते हैं, ये क्या बोल रहे हो तुम? पर तभी अचानक से जिन रूम का शीशा तोड़कर उन सब के पास आ जाता है और बोलता है, हे तुम सब कौन हो और तुमने मेरी आंट को क्यों मारा? तभी पीछे से आकिमी आकर बोलती है, हे जिन मेरी बात सुनो। और अपनी आंटी की आवाज सुनकर जब जिन पीछे मुड़कर देखता है तो आकिमी सामने से आ रही होती है और आकिमी को देखकर जिन बोलता है, आखिर ये हो क्या रहा है, आंटी आप जिंदा कैसे हैं? तभी चेयरमैन बोलते हैं, ये सही नहीं हो रहा है, जेड की पावर बहुत तेजी से गिरती जा रही है, हमें जल्दी से उसे नॉर्मल फॉर्म में लाना होगा, हमें क्या करना चाहिए कामजाकी? और चेयरमैन के बोलते ही हम देखते हैं कि इन लोगों ने कामजाकी के डेड बॉडी को टेक्नोलॉजी की मदद से जिंदा रखा है। तभी कामजाकी बोलता है, जिनको नॉर्मल करने के लिए उसे एक और प्लेयर से लड़वाना होगा। चेयरमैन बोलते हैं, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, हमारे पास इस समय कोई प्लेयर नहीं है। साइंटिस्ट बोलता है, पर सर वो औरत भी तो एक तरह की प्लेयर है, हमें कैसे भी करके जिनको मजबूर करना होगा कि वो उस औरत को मार दे, जब तक वो औरत उसके पास रहेगी जिनकी पावर गिरती रहेगी। चेयरमैन बोलते हैं, जिन ऐसा कभी नहीं करेगा, वो उस औरत को अपनी आंट समझता है। तभी जिन चिल्लाकर बोलता है, आखिर तुम लोगों ने मेरे आंट के साथ क्या किया है, उनके अंदर से प्लेयर जैसी महक क्यों आ रही है? और जिन की बोलते ही आकिमी उसकी बाहों में आकर गिर जाती है और अपने आंट की ऐसी हालत देखकर जिन बोलता है, हे मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज मेरी आंट को पहले जैसा कर दो। तभी आकिमी बोलती है, जिन मुझे आंटी मत बोलो। और आकिमी के बोलते ही चेयरमैन का बॉडीगार्ड उसे गोली मार के मार डालता है। और ये देखकर साइंटिस्ट बोलते हैं, ये बहुत अच्छा किया, अब जिन के आसपास कोई भी प्लेयर नहीं है, अब जिन की पावर डिक्रीज होना बंद हो जाएगी और वो नॉर्मल हो जाएगा। और उतने में जिन बहुत ज्यादा गुस्से में उस बॉडीगार्ड के पास आता है और बोलता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी आंटी को मारने की। पर जिन ये बोलते ही नॉर्मल होकर बेहोश हो जाता है। जिसके बाद हमें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का सीन दिखाया जाता है, जहां कुगा के पापा उस माँ और उसके बच्चे को बचाने का सारा क्रेडिट कुगा को दे रहे थे। इसलिए कुगा बहुत ज्यादा गुस्सा हो रहा था। इसलिए वो बोलता है, ये बहुत ही ज्यादा गलत बात है, उस माँ और उसके बच्चों को जिन ने बचाया था, मैंने नहीं। हमेशा से ऐसा ही होता रहा है, वो जिन होता है जो लोगों को मुसीबत से बचाता है, मैं तो बस खड़ा होकर तमाशा देखता रहता हूँ। जिसके बाद कुगा स्कूल जाता है तो उसके पास दो लड़कियां आती हैं और बोलती हैं, ये तुम्हारी बहुत बड़ी फैन है, हे मायू शर्मा क्यों रही हो, आकर कुगा से बात करो। कुगा बोलता है, माफ करना पर मैं ऑटोग्राफ नहीं देता हूँ। वो लड़कियां बोलती हैं, पर मायू तो बहुत देर से तुम्हारे इंतजार में खड़ी थी। कुगा बोलता है, चलो कोई बात नहीं, ऑटोग्राफ ना सही हम हाथ तो मिला ही सकते हैं। ये सुनकर मायू शर्मा कर कुगा से हाथ मिलाती है। जिसके बाद अगले सीन में कोनोहा कुगा के पास आती है और उसे जिन का लॉकेट दिखाकर बोलती है, ये लॉकेट जिन का है, क्या तुम इसे उसे वापस कर दोगे? कुगा बोलता है, पर मुझे नहीं पता है वो कहाँ है। वैसे कोनोहा ये बहुत गलत है ना, उस माँ और उसके बच्चों को जिन ने बचाया था, पर हमारे पापा उस इंसिडेंट का फायदा अमागी कॉर्पोरेशन के फायदे के लिए यूज कर रहे हैं। कोनोहा बोलती है, बड़े भाई आप गुस्सा क्यों कर रहे हैं, पापा हमेशा से ऐसे ही हैं, वो हर बात में बिजनेस को प्रमोट करते हैं। कुगा बोलता है, आखिर कोनोहा मैं जिन की तरह लोगों को बचा क्यों नहीं पाता हूँ, मैं भी जस्टिस के लिए लड़ना चाहता हूँ। कोनोहा बोलती है, वैसे बड़े भाई आपके लिए जस्टिस क्या है, मेरे हिसाब से आपको जस्टिस की कोई परवाह नहीं है, आप बस चाहते हैं कि लोग आपको प्रेस करें। और कोनोहा की ये बात सुनकर जिन बहुत ज्यादा सैड हो जाता है और उसका चेहरा देखकर कोनोहा बोलती है, माफ करिएगा बड़े भाई, पर मुझे जैसा फील हुआ मैंने बोल दिया। जिसके बाद हमें जिन एक प्रिजन में दिखाया जाता है। तभी चेयरमैन उसके पास आते हैं और उन्हें देखकर जिन बोलता है, आखिर में तुम मेरे सामने आ ही गए, चलो मुझे बताओ तुमने मेरे आंट को क्यों मारा। चेयरमैन बोलते हैं, ऐसी हालत में भी तुम्हें उस औरत की चिंता है। जिन बोलता है, बकवास करना बंद करो नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। और जिन के इतना बोलते ही चेयरमैन का बॉडीगार्ड उसे सुई लगाकर बेहोश कर देता है। जिसके बाद हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां चेयरमैन और उनके बॉडीगार्ड जिनको एक अंडरग्राउंड टनल में लेके जाते हैं। तभी चेयरमैन बोलते हैं, इस जगह को हम फॉरगेटन लैंड कहते हैं, यहीं पर वो सारे मॉन्स्टर पहले रहते थे। तुम्हारे और तुम्हारे ग्रैंडपा कामजाकी का रिश्ता इन मॉन्स्टर से बहुत गहरा है। जिन बोलता है, तुम मेरे ग्रैंडपा को जानते हो, आखिर तुम हो कौन? चेयरमैन बोलते हैं, मेरा नाम मित्सुगाई अमागी है और मैं उन मॉन्स्टर्स को इस दुनिया से खत्म करना चाहता हूँ जो कई साल पहले यहाँ से भाग गए थे। इस रिंग को देख रहे हो, क्या तुम्हें ये जानी पहचानी नहीं लग रही है? बिल्कुल ऐसी ही रिंग तुम्हारे हाथ में भी है। हम इस रिंग को रिंग ऑफ एक्सपोजर कहते हैं। ये भले ही साइज में बड़ी है पर इसकी पावर तुम्हारे ही जितनी है। इस रिंग की वजह से ही सारे मॉन्स्टर ह्यूमन फॉर्म से मॉन्स्टर में ट्रांसफॉर्म हो पाते हैं और फिर मॉन्स्टर से ह्यूमन फॉर्म में। इस जगह पे ही इन सभी मॉन्स्टर का जन्म हुआ है और हमने ही इन्हें बनाया है। जिन बोलता है, इसका मतलब मेरे ग्रैंडपा के साथ जो भी हुआ है उसके जिम्मेदार तुम लोग हो। चेयरमैन बोलते हैं, हाँ तुम ऐसा कह सकते हो, पर तुम किसी नतीजे पर पहुंचो उससे पहले तुम मेरी बात सुन लो। तुम हमारी आखिरी आस हो।
उन मॉन्स्टर को खत्म करने के लिए। जिन बोलता है, तुमने कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा, इससे बेहतर होगा कि मैं तुम सबको यहीं पर मारकर सारा किस्सा खत्म कर दूं। ये बोलकर वो खुद को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश करने लगता है और वो ट्रांसफॉर्म हो पाता उससे पहले ही उसके दिल में बहुत तेज दर्द होता है और वो नीचे गिर जाता है। और उसे देखकर चेयरमैन बोलते हैं, लगता है इसकी बॉडी मिसफंक्शन कर रही है, ऐसा शायद रिंग ऑफ एक्सपोजर की वजह से हो रहा है। जिसके बाद चेयरमैन जिन को और अंदर ले जाते हैं और बोलते हैं, इसे देखो, ये अरीना है, यहीं पर वो सारे प्लेयर्स आपस में लड़ा करते थे। अमागी कॉर्पोरेशन का मोस्टली फंड यहीं से आया करता था। पर जैसा कि मैंने तुम्हें बताया, वो सभी मॉन्स्टर एक रात भाग गए और तब से मेरी सिर्फ एक ही ख्वाहिश है, उन सभी मॉन्स्टर को खत्म करना और अपने पाप का पश्चाताप करना। इसलिए मैं और तुम्हारे ग्रैंडपा मिलकर एक ऐसे प्लेयर को बनाने लगे जो इन प्लेयर्स को हंट डाउन कर सके, और वो प्लेयर तुम हो जिन। जिन बोलता है, तुम कहना ये चाहते हो कि तुमने और ग्रैंडपा ने मिलकर मुझे बनाया है, मैं कोई इंसान नहीं हूँ। चेयरमैन बोलते हैं, हाँ, पर अफसोस कामजाकी इस जिद पर अड़ गया था कि वो तुम्हें सिर्फ इंसान बनाकर पालेगा और बड़ा करेगा और इसलिए वो तुम्हें लेकर भाग गया था। तो फिर जिन, मेरी बात मानो, ये तुम्हारी डेस्टिनी है उन मॉन्स्टर को मारना। जरा सोचो, किसी दिन उनमें से एक मॉन्स्टर तुम्हारे आंटी आकमी को मार सकता है। जिन बोलता है, तुम ये क्या बकवास कर रहे हो, तुम लोगों ने मेरे सामने मेरी आंटी को मार डाला है। चेयरमैन बोलते हैं, ऐसा नहीं है, वो सिर्फ हमारी एक प्लेयर थी। ये बोलकर वो जिन को असली आकमी को दिखाने ले जाते हैं और अपनी आंटी को जिंदा देखकर जिन बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और उनसे मिलने जाने वाला होता है। पर चेयरमैन उसे रोककर बोलते हैं, जिन, अब से और अभी से तुम्हें किसी भी इंसान से नजदीकी नहीं बढ़ानी चाहिए, तुम अब जिन नहीं जेट हो। अगर तुम किसी भी इंसान के करीब जाओगे तो तुम्हारी स्मेल से प्लेयर्स तुम्हारे पास आएंगे और तुम्हारे आसपास के इंसान को हर्ट कर देंगे। इसीलिए अगर तुम अपने आंट की चिंता करते हो तो मेरी बात मान लो। अब तुम्हें ही चूज करना है कि तुम इंसान बनकर रहना चाहते हो जैसा कमजाकी चाहता था, या जेट बनकर रहना चाहते हो और अपने आंट की जान बचाना चाहते हो। जिन बोलता है, अगर मैं जेट बन गया तो क्या मैं लोगों की जान बचा पाऊंगा? चेयरमैन बोलते हैं, हाँ, पर उसके लिए तुम्हें और भी ज्यादा ताकतवर होना पड़ेगा। अभी तुम बहुत ज्यादा वीक हो, तुम्हारा ट्रांसफॉर्मेशन अभी अधूरा है, हमें उसे पूरा करना होगा। जिन बोलता है, मैं तुम्हारी बात मानने के लिए तैयार हूँ, पर मेरी भी कुछ शर्तें हैं। सबसे पहले तुम्हें मेरी आंट का चेहरा ठीक करना होगा और दूसरी बात, शायद मेरी आंट का एक बच्चा है, तुम्हें उसे ढूंढना होगा। चेयरमैन बोलते हैं, मेरे बस में जो पड़ेगा मैं करूंगा। वैसे तुम्हें भी अपने आंट को एक फेक लेटर लिख देना चाहिए ताकि उन्हें तुम्हारी चिंता ना हो। जिन बोलता है, आप सही बोल रहे हैं। और यहीं पर यह एपिसोड खत्म होता है। मैं आशा करता हूँ आपको मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, ये एनीमे सच में बहुत ज्यादा अच्छी है।